मूल्यवान उपहार। वर्षों पहले एक देश में एक गरीब आदमी रहता था। एक दिन वह भूखा था। उसने फल वाले की दुकान से एक नाशपाती उठा ली। फल वाले ने उसे पकड़ लिया और राज दरबार में ले आया। सिंहासन पर राजा के बैठते ही गरीब आदमी गिड़गिड़ाया, महाराज, यदि आप मुझे क्षमा कर देंगे तो मैं आपको एक मूल्यवान उपहार दूँगा। राजा ने गरीब आदमी के फटे पुराने कपड़ों को देखा और हंसकर बोला, तुम्हारे पास कौन सा मूल्यवान उपहार हो सकता है? गरीब आदमी ने अपने कुर्ते की जेब से नाशपाती का एक बीज निकाला। बीज को राजा की ओर बढ़ाते हुए वह बोला, महाराज, इस बीज को आप धरती में बो दे, यह एक दिन में उगकर सुनहरा फल देगा। तुम ही इसे बो दो, कल मैं सुनहरा फल देखूँगा, तब तुम्हें स्वतंत्र कर दूँगा, राजा ने आदेश देते हुए कहा। गरीब आदमी को बीज बोने के लिए बाग में ले जाया गया। बाग में जाकर वह खड्डा खोदने लगा। सभी दरबारी उसे देख रहे थे। गड्ढा खोद लेने के बाद गरीब आदमी उठ खड़ा हुआ। अब इस बीज को खड्डे में बो दो, राजा ने आदेश दिया। मैं ऐसा नहीं कर सकता महाराज, मैं चोर हूँ। चोरी करके मैंने पाप किया है। मैं पापी हूँ, मैं अपवित्र हूँ। यह बीज पवित्र है। इस पवित्र बीज को वही बो सकता है जिसने कभी चोरी न की हो, धोखा न दिया हो और कभी झूठ न बोला हो। महाराज, आप पवित्र हैं, आप ही इस बीज को बो सकते हैं, आप ही इस पुण्य कार्य के योग्य है, गरीब आदमी बोला। राजा का मुँह लाल हो गया। वह अपने गुस्से को दबाते हुए बोला, मैं राजा हूँ, मैं बीज नहीं बो सकता। इसे मंत्री को दे दो, मंत्री जी इसे बो देंगे। राजा का आदेश सुनकर मंत्री का चेहरा पीला पड़ गया। वह राजा से क्षमा मांगते हुए बोला, महाराज, मैं पेड़ पौधे लगाने लायक नहीं हूँ। मेरे द्वारा बीज बोने से बगीचे के सारे पौधे मर जाते हैं। मैं एक पवित्र बीज से पौधा नहीं उगा सकता, इसलिए इस पवित्र बीज को खजांची को दे दिया जाए। खजांची ने भी बहाना ढूंढ निकाला। फिर एक एक कर राजा ने सभी अधिकारियों को यह बीज दिया, लेकिन सबने कोई न कोई बहाना ढूंढ लिया। राजा ने किसी अधिकारी के पवित्र बीज बोने का साहस नहीं किया।
सभी दरबारी और राजा चुपचाप खड़े रहे। गरीब आदमी सबके चेहरे देखता रहा। फिर दरबारी की ओर मुँह करके वह बोला, आप सब में किसी ने किस पवित्र बीज को बोने का साहस नहीं किया। इसका अर्थ है कि आप सभी लोग चोरी, धोखेबाजी या झूठ के दोष से मुक्त नहीं हैं। आप सभी लोग धनी हैं और राज्य के ऊँचे पदों पर आसीन हैं। फिर भी आप सब मुझे दंड देना चाहते क्योंकि मैंने केवल अपनी भूख मिटाने के लिए चोरी की है, धन जुटाने के लिए मैंने चोरी नहीं की है। फिर गरीब आदमी ने राजा की तरफ़ देखा और कहा, अब आप निर्णय करें कि इस अपराधी के लिए मुझे किस सज, कैसी सजा मिलनी चाहिए। राजा ने कहा, तुम दोषी अवश्य हो, लेकिन दोषी मैं भी हूँ, क्योंकि मेरे राज्य में तुम भूखे हो, इसलिए तुम दंड के भागी नहीं हो सकते। मैं तुम्हें मुक्त करता हूँ। इतना कहकर राजा अपने राज दरबार की ओर चल गया। राजा के अधिकारी भी उसके पीछे चल गए। इससे हमें यही सीख मिलती है, जब भी कभी हम किसी को शिक्षा देने जाते हैं तो हमें सौ बार सोचना चाहिए।